एक रियल लाइफ इवेंट्स पर बेस्ड मूवी आई है 2018 नाम से, जो बेस्ड है 2018 में ही आई Kerala Flood के ऊपर। पहले ये मलयालम में रिलीज हुई थी, लेकिन अभी हिंदी में भी रिलीज हो चुकी है। मैंने देखी Hindi Dubbed वर्जन में, तो कैसी है ये मूवी, आइए बात करते हैं। वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। सबसे पहले तो मैं इसके फर्स्ट हाफ की बात करना चाहूंगा, क्योंकि first half and second half को लेकर मेरे दो अलग अलग थॉट्स है। क्योंकि फर्स्ट हाफ से मुझे ये लगने लग गया था कि यार ऐसा क्या ही है इस मूवी में जो 10, 15 या 20 करोड़ में I think ये जो मूवी बनी है उसने वर्ल्ड वाइड 150 करोड़ से भी ज्यादा छाप लिए। क्योंकि इस मूवी का फर्स्ट हाफ बहुत ज्यादा स्ट्रेच लगने लगता है। ऐसा लगने लगता है कि कुछ एक सीन ना भी होते या अवॉइड कर दिए जाते तो भी चल जाता, but it turns to become like Kantara. जैसे कांतारा को सबसे ज्यादा उसके क्लाइमैक्स सीन के लिए याद रखा जाता है, वैसे ही इस फिल्म को इसके सेकंड हाफ और अगेन क्लाइमैक्स सीन के लिए याद रखा जाएगा। फिल्म का फर्स्ट हाफ अगर सिर्फ फर्स्ट हाफ तक ही देखोगे तो you will get disappointment. बहुत से लोग ये सोचने लगेंगे कि क्या बोरिंग सी मूवी चल रही है भाई, पर उसी फर्स्ट हाफ को आगे आने वाले सेकंड हाफ से जोड़ोगे तो हर कैरेक्टर की स्टोरी ओपन होते होते आपकी आंखें नम होती हुई नजर आएगी। क्योंकि फर्स्ट हाफ में सभी कैरेक्टर्स का इंट्रोडक्शन होता है और फिर सेकंड हाफ में जब फ्लड आता है तो उन सभी कैरेक्टर्स के बदले हुए स्वभाव को यहां दिखाया जाता है कि कैसे फ्लड जैसी इमरजेंसी में सभी लोग एक दूसरे की मदद करने में लगे हुए हैं। सेकंड हाफ में कुछ एक सीन ऐसे हैं जिससे आपको गूजबम्प्स आएंगे, लेकिन कुछ एक सीन काफी ज्यादा प्रेडिक्टेबल लेकिन कुछ एक सीन काफी ज्यादा प्रेडिक्टेबल भी है। हालांकि इतने कम बजट में बनी फिल्म को इस लेवल तक का बनाना it's not an easy task. That means जब एक्टर्स अपनी औकात से ज्यादा फीस ना ले रहे हो तो मूवी कम बजट में भी बनाई जा सकती है, वो भी बहुत अच्छी है आदि पुरुष। बट जिस तरह से इसके फ्लड वाले हर एक रेस्क्यू सीन को फिल्माया और स्क्रीन पर प्रेजेंट किया गया है वो जरूर काबिले तारीफ है। लेकिन to be very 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 honest with you people, इसके टेंशन एंड थ्रिल भरे रेस्क्यू सीन्स को छोड़ दिया जाए तो बाकी फिल्म बस एकदम फ्लैट चलती रहती है एंड आप लोग भी यही एक्सपीरियंस करोगे। फिल्म का 70% हिस्सा अंधेरे में है, तो वहां पे वीएफएक्स अगर यूज भी किया होगा तो वो दिखाई नहीं पड़ता, जिससे मूवी का हर एक फ्लड सीन रियलिस्टिक ही लगता है। एक्टिंग वाइज हर किसी ने अच्छा काम किया है। I mean not only the stars, जितने भी साइड कैरेक्टर्स है वो भी ऐसा लगता है कि मानो वो रियलिटी में वही बंदा हो। तो एक्टिंग तो भाई बढ़िया है बॉस, और कैरेक्टर्स को भरपूर टाइम दिया जाता है to connect with the audience. So हाँ, फर्स्ट हाफ अगर ठीक ठाक ही लग रहा है तो wait for the second half, आपको मूवी जरूर पसंद आएगी। मूवी के सिर्फ सेकंड हाफ को ही अगर स्टार्स देने रहते तो इस फिल्म को मैं पूरे पूरे पांच स्टार दे देता, लेकिन फर्स्ट हाफ के स्लो पेस के वजह से मैं दूंगा इस मूवी को फोर आउट ऑफ फाइव स्टार्स। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।